हेलो फ्रेंस, वेलकम बैक टू मैं चैनेल, आप सभी लोगों का स्वागत है पियांका बेडास कीछेन में आज मैं आप लोगों को सिखाने वाली हूँ, ओर्स एंड बनाना स्मूधी हम सभी लोगों को पता है, ओर्स बहुत हिल्दी होती है अगर आप बॉडी वेट कम करना चाहते हैं, तो आपके फूट डायेट में ओर्स होनी चाहिए और बनाना भी काफी हेल्दी है, मैंने डिस्किप्शन बॉक्स में कुछ लिंक शेयर की है ओर्स एंड बनाना रिलेटेट, प्लीज आप लोग चेक कर लीजिए तो फिर चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं, ओर्स एंड बनाना स्मूदी स्मूदी बनाने के लिए पहले मुझे जो जो चीज़े चाहिए, वो मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ यहां पर मैंने फोर स्पून ओर्स लिया है, चाड ऐलमंट लिया है बदाम और इसी के साथ चाड खजूल लिया है, इसी के साथ मैंने थोड़ा सा गडम दूद में भीगो के रखा है और इसी के साथ मैंने cinnamon लिया है इससे मैंने dry roast किया है dry roast करने के बाद मैंने इस तरीके से powder बना ली है तो मैं cinnamon थोड़ा सा powder यूज करूंगी और इसी के साथ मैं दूत लूँगी one glass दूत और banana यहाँ पर मेरे पास big banana है तो मैं one glass अगर quantity हो रही है तो फिर मैं half banana यूज करूंगी अगर आप लोगों के पास छोटी साइज बनाना है तो फिर आप लोग एक यूज कर लीजे तो इससे कैसे start करते वो मैं आप लोगों को दिखाती हूँ यहाँ पर मैंने pan को गरम होने के लिए रख दिया है और flame को मैंने medium hot रखा है अभी मैं क्या करूंगी ओर्स डाल दूंगी इसमें और इसी के साथ बढ़ाओ almond पुझे हलका सा roast करनी है इसे ज्यादा नहीं हलका सा dry roast कर लूँगी उसके बाद इसे मैं powder बना लूँगी इसके बाद मैं इसका इस पाउडर बना लूँगी यह अभी कूल डॉन हो चुका है अभी मुझे इससे पाउडर करनी है अभी मैं एक बड़ा सा मिकसर जल लूँगी और एक एक कड़के में डाल दी जाऊंगी यहां पर मैंने जो ओर्स एलमंड के साथ जो मैंने पाउडर बनाया था वो मैं इसके अंदर डाल दूँगी इसी के साथ थोड़ा सा सिनमन पाउडर थोड़ा सा और इसी के साथ वो जो खजूर मैंने भीगो के रखे थे गड़म दूद में वो मैं डाल दूँगी और बनाना हाफ इस तरीके से काटके और दूद वान ग्लास अभी इसका एक पेस्ट बनाना है मेरी स्मूधी बन गई है अभी मैं इससे सार्फ करूँगी तो फिर आप लोगों ने देखा मैंने कितने कम समय में कितनी अच्छे से बना ली है ओटसन बनाना स्मूधी आप लोग घर पे ट्राइ कीजिए और ट्राइ करने के बाद मुझे बताईए कैसे बनी है मेरी इस वीडियो अगर आप लोगों को अच्छे लगे तो इसको लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए सब्सक्राइब करने के बाद बेल बटन को भी प्रिस करना है इससे क्या होती है मेरी आने वाली जितने भी वीडियो से सबसे पहले आपके पास ही आएगी थैंक्यू